हेलो फ्रेंड्स आ वडियो लेक्चर मा आपड़े डिपलोमा एंजिनियरिंग सेमिस्टर फोर्थ एनी कोंप्यूटर बनातनों जे सब्जेक्ट छेग कोंप्यूटर नेट्वर्क्स एना यूनिट 5 ना केटलाक प्वेस्चन जोवाना छिए एमा सव प्रथम क्वेस्चन छे explain IPv4 header and protocol function छेटले के IPv4 header एटले शूँ एना वी से समझाओ अने यहाँ जेटलापर्म प्रोटोकल्स छे एना फंक्शन समझाओ सव प्रथम आपड़े IPv4 जोईए तो at the network layer TCP IP model support the inter-network protocol एटले क्या आजे TCP IP model छे ए आ आईपी प्रोटोकल ने सपट करे छे IP protocol अने TCP IP protocol मासू छे तो एबनने unreliable छे and connectionless protocols छे इट प्रोवाइड no error checking, error checking mechanism नो use आमा थातो ना थी तैमाच इट प्रोवाइड no error control and flow control इट यूज अनली error detection mechanism and discard the corrupted packet एटले के मित्रो आजे IP अने TCP IP छे एफक्त औने फक्त error detection औने discard the corrupted packet एटले के corrupted packet ने discard करवा माटे औने error नो detection करवा माटे आप badge माटे अनो use थाए छे ए error checking पन करतू ना थी error control के error flow control आत्राने त्रान मिकेनिजम नो use एनी अंदर थातो ना थी एफक्त आप 2 प्रकार ने facility प्रोवाइड करे छे एले के corrupted packet ने discard करशे अने error detection करशे डेटाग्राम is variable length packet consisting of the two parts आपड़ आजे डेटाग्राम बनवानों छे आजे header एमा टोटल ब्या पाट्स हो है छे एक header अने बिजो डेटा IPv4 header format shown in the figure जे आपड़े र्याकरूतीमा आपड़े लूशे आपड़े जो यह मुझवे header अने data आप ब्या पाट यहनी अंदर वही छे एमा सवप्रथम header a20 bytes नो होई छे त्यार पची बिजो बाग छे data एमा आपड़े समझावानों छे यह header पाट मित्रो सवप्रथम तो आपड़े diagram ड्रो करता सिखी लेशू सवप्रथम आपड़े 6 line ड्रो करीशू horizontally 1,2,3,4,5 अने 6 एमा उपर नी 3 line एने आपड़े ब्या पाट मा डिवाइड करीशू part 1 अने part 2 हवे काया काया पाट नों आपड़े partition करवानों छे तो सवप्रथम left side थी शरुवत करीशू आना आपड़े 3 बाग पाड़ीशू टोटल आजे एक्चुली पूरे-पूरी length होई शे ए 32 bits ने होई छे एमा आटलो अर्दो जे बाग छे 16 bit नो थसे एना सवप्रथम आपड़े ब्या पाट पाड़ीशू part 1 अने part 2 एमा जे part 1 छे एना फरिथी आपड़े ब्या बाग पाड़ीशू 4 4 bit ये लेके total 8 bit अने 28 bit ये लेके total 16 bit अने आबा जुन बाग छे एना कोई ब लेफ साइड पाड़ पाड़े आ तो बिजी वक्ते ये ये राइट साइड मा भाग पाड़ीशू एमा 3 अने 3 अने 3 आवरीथी बन्ने भाग पाड़ीशू एटलो टोटल 16 bit थाई जासे त्यार पाची फरिथी लेफ साइड ना भाग मा आपड़े ब्या पाड़ पाड़ी त्यार पाची आवरेशे हेडर लेंध एपण 4 bit नो एना पाची आवसे सर्विस टाइप एएट बीट नो औने टोटल लेंध आवसे 16 bit ने मित्रो अब दाज वड याद राखवा माटे आपकाई श्वर्टकट की बनावी ने आने याज राखी शको छो जेमके वी एच एस आद राखी शको छो IFF एटले के आइडेंटिफिकेशन फ्लेग अने फ्रेग्मेंटेशन ओपसेट अने लास्ट मावसे टाइम टूल लाइव ए एएट बीट प्रोटोकल्स एएट बीट अने हेडर चेक सम ए 16 बीट त्यार पछे जी निचीनी त्रण लाइनो छे एमावस सोर्स आइपी एड्रेस अने डेस्टिनेशन आइपी एड्रेस अने लास्ट जे बाग छे ए ओपस्नर पाट छे जेनो फ्यूचर यूज माटे आपडे रिजर्व राखेलो छे मितुर एक बार फरी थी बैक जई अने आख्याको डाइग्राम याद राखेले जो त्यार पछे आपने फक्त दरेक जे पाट छे एनी साइज अने अनुएक एक फंक्शन आटलूद लखवानुचे के जे थी आप साराइवा माक्स लाविश अको परन्तु ये पेला आव ज फिल्ड द्फाइन द्वर्जन ओफ ये अटली सुबतावे छे कि आपी ड्रेस नू वर्जन कोियो छे normally आपने खबर छे कि IPV4 आने IPV6 बेप्रकार्न आपने यूज़ करिये चे ये एमां करंड ली जे यूज़ था रहो छे ये ये 차 IPV4 with binary value 0100 IPv4 एटले के 4 नी binary value थासे 0100 अने जो IPv6 हसे तो ये वर्जन 6 तरीके ओडखासे अने त्यारे ये नी value असे 0110 के जे 6 नो binary छे बिजु छे h length एटले के header length this field defines the length of the header in IP datagram एटले के IP datagram मा header नी length केटली हसे एच लेन आपने suggest करें छे length is in multiple of 4 bytes आना अंदर जेकली पंट लेन्थ हसे ए 4 bytes ना multiple माँ हसे this 4 bit information means अब या 4 bit नी information एटले शू तो के आपने 000 थिला याने 1111 एटले के decimal माँ जो ये तो 0 थिला इने 15 माँ कोई पंदर माँ कोई पंड आंकडो त्यां लखी शकिये छे ने जे पंड आंकडो लखी शू multiply by 4 कर इशू इटले आपने यानी total length मड़ी जैसे एना पछी थर्ड माँ आतू service type this field define how the datagram should be handled एटले के datagram कई रिते handle थाई छे ए आपने service type मा identify करे लू हसे कई रिते identify करे लू हसे तो it contains the bits अना अना अंदर के टलाक bit असे and that specify the types of services जमके 000 कहीं का लख स्पेसिफाई करतू हस जीरो वन जीरो कहीं अलग स्पेसिफाई करतू हसे आवरी ते यानी अंदर bit हसे and that specify the type of services जमके आपने अलग अलग प्रकारने service हो आपती हसे जेवी के reliability, delay, त्यार पछी चे लेवल of throughputs अटली अलग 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 प्रकारने service जेपन बीट हसे 0110 ना sequence मा ए आपनने इस फिल्ड डिफाइंड टोटल लेंथ हाप थी आईपी डेटाग्राम आणा उपर जे हेडर लेंथ हति ये फक्त हेडर नी लेंथ हापतू हतु जारे या टोटल लेंथ मर्चे आपने आपने डेटाग्राम एमां जो ये तो टोटल लेंथ मा सुआ आवसे तो header नी length प्लस data length आप बन्ने ने combine करिए तो आपणने total length मड़ी जैसे this 16 bit field आमां total 16 bit नी field होये छे मतलब के 2 raise to 16 एदले के total आपणने 56, 536 आतला IP डेटाग्राम ना limit मा एनी length मड़ से त्यार पची छे identification, identification field is used in the fragmentation आज identification field छे एनो यूज थाई छे fragmentation माटे all the fragments have the same identification number एना अंदर जेटला पन fragment आपेला हसे ये बदाने same identification number हसे एना पची छे flag तो मित्रो आ टोटल 3 bit नो flag आवे छे माईनी जे 1st bit छे it is reserve for the future use ये future use माटे reserve करे ली छे एनी पची छे 2nd bit it is called the do not fragment bit अने जे 3rd bit से it is called the more fragment bit सब प्रथम आपणे flag भी से आटलू जयाद राखी सो के 1st bit एटले के reserve for future use 2nd bit एटले के do not fragment bit अने 3rd bit एटले के more fragment हवे यमाँ 1 होई तो शू था अने 0 होई तो शू था तो जो if its value is 1 जो आनी value 1 हशे मतलब के do not fragment एटले के machine must not fragment the datagram जो value 1 हशे तो आने datagram ने fragment कर से नई अने जो value 0 हशे the datagram can be fragmented if necessary अने जो 0 हशे तो data fragment हशे जो एनी necessary हशे तो ते बिजरी ते आपड़े 3rd bit मां जोई है तो ये more fragment माटे नूँ छे एल्ले के जारे value 1 हशे त्यारे एव शजेस्ट कर से के हजू कहीं fragmentation बाकी छे तो आपने एव शजेस्ट कर से it means this is not the last fragment there are more fragment after this one एल्ले के आना पछीब पन कहीं fragmentation बाकी छे आउँ सजेस्ट कर से जारे एनी value 1 हशे अने if its value is 0 जो एनी value 0 हशे तो ये आपने इंफर्म कर से this is the last or only one fragment का तो आ एकच फ्रेग्मेंट छे अथवा तो आ लास्ट फ्रेग्मेंट छे ले सव प्रथम तो आपने आटलू जयाद राखीशू के first bit result छे future use माटे second bit छे do not fragment माटे अने third bit छे more fragment माटे त्यार बाद जो आपा concept easily समझी शको छो तो एने एकजाम मा लखी शको छो अतर्वाइस आटलू जे आपेलू छे आट do not fragment अने more fragment एटलू इनप छे त्यार पछे छे fragment offset the fragment offset is a pointer that show the position of fragment in the original datagram एटले के आपर जे original datagram छे एमा जे fragment थाई छे एनी position बतावानू काम करे छे fragment offset time to live this field is used to control the maximum number of hops एटले के routers visited by the datagram एटले के datagram मा केटला router विजीट करे छे ए आपन या time to live बतावे छे this prevents the datagram from going back and forth forever between router how many times datagram लाइव इन दा ट्रांस्मिशन आपड़े फक्त आटलू जयाद राखवानू छे के this field is used to control the maximum number of routes router visited by the datagram datagram केटला router नो यूज करे छे and how many times datagram लाइव इन दा ट्रांस्मिशन मानलो के host A थी भी आपड़े data send करवो होए तो किटली वार A त्या transmission मा रहे से मतलब कि जया सुधी डेस्टिनेशन सुधी नहीं पवा चे जया सुधी नो जय टाइम हासे एन आपड़े कैसु टाइम टो लाइव एना पछी चे प्रोटोकल दिस फिल्ड डिफाइन दा हायर लेवल प्रोटोकल देट यूज द सर्विस ओफ IP लेयर आना अंदर बद्दा जेटला पन हायर लेवल ना प्रोटोकल्स छे ए आईपी एड्रेस नो यूज करे छे टले कि आईपी सर्विस लेयर छे आनो यूज करे छे हायर लेयर प्रोटोकल्स काया काया छे तो TCP, UDP, ICMP अने IGMP मीत्र बदाना फुल्फोम पन आपने आवड़वा जरूरी छे प्रोटोकल्स प्रोटोक्स प्रोटोकल्स यूज यूज क्वा यूज़ करिये छिए एना पचीनी त्रण फिल्ड छे source IP address इस फिल्ड स्पेसिफाई दो 4 bytes ये टले के total 32 bit था से क्यामके एक byte मा 8 bit आवे ये total 4 byte मा 4 x 8 ये टले के 32 bit था से internet address of the source आना अंदर source नो IP address आ से destination address मा जो ये तो आना अंदर destination नो IP address आ से this field must remain unchanged during the datagram ट्रावेल फ्रॉम वन नेटवर्क टू अन अधरमेत्रों कोई पन पेकेट जारे एक जग्या ये थी बीजी जग्या ये शेंड थाई छे त्यार ये आनू source IP address क्या रहे चेंज थातू न थी त्यार पछे destination IP address मा ये आनू destination आड्रेस आ से this is also the 24 bytes internet address this field must remain unchanged आ फिल्ड पर उंचेंज होई छें क्या आपने डेटाने जेपन destination ने पचाड़ वो होए येनू IP address फिक्स जोई है तोज आपने ने डेस्टिनेशन पर पचाड़ी आपने लास्ट मा छे option option पार्ट मेंस इट इस नोट रिक्वार फोर एवरी डेटाग्राम एटले के दरेक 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 डेटाग्राम मा आनी जरूर होती न थी they are used for network testing debugging control routing timing management आवा अलग-अलग प्रकार ना टेस्ट के सिसमा आपड़े option भागनो यूज करिये छिए option field gives the more functionality to the IP डाइग्राम आपने काई additional functionality जोवती होया थवा तो add करवी फई डेटाग्राम मा तो आपड़े या option फिल्ड नो यूज करी शक्ये छिए मित्रों दरेक फिल्ड विशे आप डाइग्राम जोई औने जाते ज आइडेंडिफाइव करी शको चो के वर्जन तो शेना माटे यूज थाई छे तो काया प्रकार नू वर्जन छे IPv4 छे कि IPv6 छे त्यार बाद header length तो header नी length प्रवाइड करे छे एवीज रिते आप आप फक्त डाइग्राम जोई ने बदाज विशे यानू काम सू छे एटलू जो आप जाते डिसेड करी लेशो तो आ question नो आंसर आप आसाने थी लखी श जो छता पन आपने याद नथी रहतू केटलाग भुली जवाएँ छे तो minimum energetally byte छे आतो आपने compulsory लखी शुक्यानी आटली bits होई छे जैमके version तो version is for the 4 bits field आटलू तो आपने दड़ेक माटे लखी शु तो पन तामे 10-15 statement आसाने थी लखी शक्षू त्यार पछेनों question छे explain difference type of IP addressing scheme IP address ने कई-कई रिती अलग-अलग रिती रीड करी शकाए ये माटेनों question छे IP address that identifies the connection of host to his network is called the network address or IP address मतलब address that identifies the connection आपनों जो होस्ट होए येनों connection जे पन identify करे छे आपने इंटरनेट address अथवा तो IP address थी उरखिये छे IP address is a 32-bit address ये 32-bit नों होए छे its unique and universal address आई unique अने universal address चे unique मतलब आपने जितली पन system connect थेली होए छे येने क्यारे पन same IP address होतो नथी means two device on internet can never have the same address at a time आनों मतलब थाए छे unique विजू छे universal address मतलब that the addressing system must be accepted by the any host that want to be connected to the internet इतली कि कोई पन सिस्टम ने जो internet साथे connect थाओ हो हसे तो यहने पंपल सरी IP address साथ है जोडाव पड़ से एतली कि यहने कईक ने कईक IP address हसे यहने IP address accept करवू पड़ से यह माटे मित्रों टोटल बै शिस्टम यूज थाए छे फर्स्ट छे binary notation आने बीजी छे decimal dotted notation एमा नॉर्मली आपने या decimal dotted notation नों यूज करिये छे जेती है read करवी और remember करवी easy होई छे यहमा छे 192.168.5.130 आने आपने ड्वाटे decimal कहिश्यू आने जो आज नंबर ने आपने binary मां convert करिये तो यहने आपने binary form कहिश्यू एतले के 192 आपने सिस्टम खबर छे के 1248 16 32 64 और 128 यहमा 128 आने 64 करिये तो आपने या 192 मर से यह विज खबर छे 1 2 4 यहमा 4 आने 1 आपने 1 छे थे 4 प्लस 1 एटले के 5 थासे जो आपने यहां binary to decimal conversion ना अवर्तु होए तो यहना माटे नो वीडियो मुँआ डिस्क्रिप्शन मा मुकीश के जे लिंक जोई अने आप binary to doted decimal आने decimal to binary आ कंद्वर्जन आप सिखी चको छे यहमां मीतर जोई यह थी एरी मां तो binary notation IP address is a 32 bit address है मां जोई शेकी छे के दरेक 8-8 bit आशे आने एक वक्टेंट तरीके पन उडखवा मां आवे छे केमके आनी अन्द टोटाल 8 bit होए छे तो टोटाल 32 bit आशे to make address readable one or more space is usually inserted between the each 8 bit एटले के आजे IP address छे यहने easily read करवा मांटे जारे जारे 8 bit पूरा था से त्यारे कातो स्पेस कातो डोट आना वड़े आपने आने separate करी शे जे थी easily आज 4 भाग छे यहने आपने read करी शकीए बीजी छे dotted decimal to make the 32 bit address short and easier आजे binary notation वारू address छे यहने short अने easier बनावा माटे आपने जे method यूज करिये छे यहने आपने dotted decimal कहिशू dotted decimal is also separated by the dot ये पन डोट थी separate करवा माँ आवे शे जो इट इस क्वल दी dotted decimal notation आथी आपने dotted decimal notation थी ओड़ा किये छे येना पच्छीनों question छे मित्रो SMTP येनों full form याद राकीशू simple mail transfer protocol this protocol is used for sending the email message between the server बे server वच्चे जारे email address email message ये आपने send करवो होए जारे आपने SMTP यूज करिये छे मित्रो बीजी theory ना याद रहे तो as a computer engineer करी के तमने आब ये point याद रहाज जुए के येनों full form simple mail transfer protocol and email send करवा माँ यूज ठाए छे आपने words आपने याद रहाज जुए most email system use the SMTP उट्टा भगनी जेके email system छे या SMTP नों यूज करे छे सेना माटे to send the message from one server to another एक server पर थी बीजा server पर send करवा माटे आपने SMTP नों use करिये छे it provides the mail exchange between the user on the same or different computer आनों use थाए छे mail ने exchange करवा माटे कया कया तो same or different computer एकज computer अथवा तो एक computer थी अलग computer उपर जो आपने mail ने exchange करवा हो है एटले के mail send करवा हो है अथवा तो receive करवा हो है त्यारे आपने SMTP नों use करिये छे it can send a single message to one or more participant एटले के आँ single message एक अथवा तो वधारे participant अथवा तो वधारे recipient ने आपने send करी शकिये छे sending the message can include the text, voice, video or graphics आजे आपने email से एनी अंदर आपने text, voice, video, graphics अटली अटली वस्तु एड करी शकिये छे के जेना अंदर SMTP प्रोटोकल नो use थय हो है एनी अंदर the message can then be retrieve with the email client using the POP एटले के एने email क्लाइंट आ message ने post office प्रोटोकल द्वारा read कर से और IMAP internet message a access protocol आप बनने प्रोटोकल नों पर mail माटे use थाई छे के POP अने IMAP in addition SMTP is generally used to send the message from mail client to the mail server normally आजे SMTP छे यहनो use mail थी sorry client थी server शुदीना mail send करवा माटे पन थाई छे टले के server to server पन mail send करी शकिये छे अने client to server पना send करी शकिये छे this is why you need to specify both the POP and IMAP server and the SMTP server when you configure your email application मतलब आज मेल जे एक जग्या है थी बीजे जग्या है send थाई छे यहनी माटे तमारे POP अने IMAP अब अने server नों use करवा पड़ से अने यह SMTP server साथे configure करवा मा आवे शे first we will break the SMTP client and SMTP server into the two components हवे आनी अंदर जे SMTP client अने SMTP server हसे यहने आपने बेया पाट मा डिवाइड करी दाईशू जेने आपने user agent UA अने mail transfer agent MTA अब बनने पाट तरीके आपने अने ओड़किये छिए जे आपनो SMTP client अने SMTP server हसे यहने आपने जे बेया पाट पाड़ाया छे user agent UA अने भी जो छे mail transfer agent MTA the user agent UA prepare the message, create the envelope and then put the message into the envelope आजे user agent शे एटले के client side एनू काम सुछे message में prepare करवानू अने create करवानू अने envelope करवानू then put the message into the envelope एटले के message ने send करो माटे ready कर दे शे the mail transfer agent MTA transferred this mail across the internet ना जे MTA छे आ mail ने हवे एक जग्याए थी बिजी जग्याए ट्रांसफर कर से the SMTP model is of two types आजे SMTP models छे यह बेया टाइप्स ना होए छे माँ फर्स्ट छे end-to-end method आने बिजी छे store and forward method आ बन्ने method नो यूज आजे SMTP छे एनि अंदर आपने करी शकिया छे एना पछी नो ग्वेस्टन छे explain classful address in detail मित्रों most IMP question अने networking माटे पौन आ एक खुब जगत्यानो ग्वेस्टन छे जे आपरे daily life मा IP address नो यूज करिये छे एक काया class ना छे ए identify करवा माटे आपने आ question नी मद थियाने समझे शकिये छे तो question आओ पुछा एक जाम मा classful addressing in detail the address space is divided into the five classes class A, class B, class C, class D and class E एक टोटल एक पांच class मा divide करवा मा आवे छे address in classes A, B and C are used for the unicast communication जे फ़स्ट त्रोण class से एनो प्योग unicast communication माटे थाई छे एकले के one source to the one destination एकले के one to one communication माटे जारे address class D are used for the multicasting communication एकले के one source to many destinations अने class E are reserved for the future usage एकले के आने पन आपने तरण कैटेगरी माँ डिवाइड करे ला छे ABC a unicast माटे एकले के one to one माटे class D a multicast माटे एकले के one source to many destination अने class E a reserved future use माटे इन address, IP address in classes ABC is divided into the net ID and host ID आने पन मित्रों आपड़े बेह भाट माँ डिवाइड करिये छे net ID अने host ID net ID एकले के network identification number अने host ID एकले के host address जे class A होई छे एनि अंदर आ टोटल चार पार्ट होई छे एमाजे first पार्ट छे आजे yellow color ए net ID होई छे औने बाकीना तरण host ID होई छे ए विजरी ते class B माँ जे first two पार्ट असे ए net ID अने आबनने host ID तेमाज class C माँ प्रथम त्रण net ID अने last host ID होई यह लखेलू ना थी परन्तु आपड़े याद राखू के कोई पड़ आईपी अड्रेस जो 0 थी start थतू होई binary माँ तो एक compulsory class A new IP address होई जो A address 10 थी start थतू होई तो एक class B new IP address होई 110 class C, 1110 class D, 1111, तो एक class A new IP address होई आम कोई पन आईपी एड्रेस ने यहने डीजी टू पर थी आपड़े आइडेंटिफाइ करी शक्किये के एक कया क्लास नूँ आईपी एड्रेस हसे यहना माटे मित्रों आपड़े सीक्वंस याद राखवानी छे 0101101110 आपड़े आगर यहां 111 एड्र करता जवान आछे आविज रिते जो यहने डेसीमल मा याद राखू होए डोटे डेसीमल मा तो यहना माटे पना एक क्लास आपेला छे कि 0 थी 127 तो यह क्लास केनू हसे आमा टोटल एकसो अट्ट्यावीस एड्रेस हसे त्यार पछी क्लास बी 128 to 191 आमा टोटल 64 क्लास इचाशे त्यार पछी छे क्लास C 192 थी 223 क्लास D 224 थी 239 अने क्लास E 240 थी 255 आपड़े याद राखू बढ़शे Finding the class in binary notation हवे same to same आजे theory छे याना पर्थित लखेली छे क्या आपड़े binary notation पर्थी कईरी ते class find करी शक्या If we want to find out the class of any IP address by using the binary notation इतले के binary notation नी मदद थी आपड़े कोई पन IP address नो क्लास जानवो होए तो आड़ी जीट उपर थी आपड़े identify करी शक्या छे इतले के आपड़े ने first byte चेक करवानी रहे से जो IP address starting with binary 0 जो binary 0 थी start थतु हसे तो यह से class A it is start with 10 then A class B नू हसे आविजरी ते आप 5 statement लखी शक्या चिये if it start with 110 then it belongs to class C if it will start with 1110 then it belongs to class D आपड़े मां गोखवानी जरूँ ना थी आप 5 statement आप आसानी थी आडाइग्राम जो इने लखी शक्या चो यह विजरी थी finding the class in dotted decimal notation तो आमापण आप easily first byte चेक करवानी जो 0 थी 127 सुधी हसे तो यह class A त्यार पच्छी 128 to 191 हसे तो यह class B एविजरी थी आपणने खबर चेके 192 त्यां थी 223 तो यह class C 224 थी 239 तो class D और 240 थी 255 तो A class E हसे आउँ आपड़े आप बन्ने डी 0 पर थी identify करी शक्या चिये त्यार पची छे network address, the network address is the address that define the network itself, it cannot be assigned to the host अब बन्ने ने आपड़े रिजर्व राखिये शी एनो यूज आपड़े कोई पन जग्याई करता न थी बस सिंप्ली आपड़े आटलू जयाद राखवानों शे आपच्छी ना जटला पन टोपिक छे जैमके subnet and subnet masking एट लेश्यू त्यार पच्छी IPv6 एड्रेस एटलेश्यू एना एडवांडेजिस सुछे IPv4 नी कमपेरिजन मा पी ओपी थ्री प्रोटोकल्स, पोस्ट ओफिस प्रोटोकल्स, त्यार पची छे DNS एटलेश्यू, डोमिन नेम सिस्टम आव वीडियो आपने आवता लेक्चर मा जोवाना छिए, जो आप आव वीडियो ने जोवा माकता हो तो चैनल ने आजेज सब्सक्राइब करीले जो, तेमज जो आपने कोई पन डाउट लागता हो है, तो आप कोमेंट ठीवेने कुछी शको छो, जो आव वीडियो गमे हो है, तो चोकस्ती लाइक कर जो, लाइक करवानों ना भूलता, तेमज आव नारा तमाम वीडियो माटे नोटिफिकेशन आप जो आपना मेल बोक्स में इचता हो, तो आजेज आचैनल ने सब्सक्राइब करीले जो, तेमज आपना फ्रेंड साथे आने चोकस्ती शेर कर जो, थेंक यू.